So what's up everyone, welcome to my channel. This is Reshmi Jaiswal, your favorite panipuri girl. तो फैमिली, जैसे कि कुछ दिन पहले मैंने आप सबको पूछा था कि मुझे व्लॉगिंग स्टार्ट करनी है, सो मैं किस टॉपिक पे स्टार्ट करूँ। सो आप सभी ने मुझे बहुत सारे आइडियाज़ दिए जो मुझे अच्छे भी लगे थे, बट कुछ दिन पहले मेरे लाइफ में इंसिडेंट हुआ तो मैंने सोचा मुझे वो चीज़ पहले आपसे शेयर करनी चाहिए, फिर मैं अपनी व्लॉगिंग स्टार्ट करूँगी। सो, जैसे कि सबको पता है कि टेक्नोलॉजी बहुत आगे निकल चुकी है in a right way and also in a wrong way. बहुत सारे लोग टेक्नोलॉजी का बहुत अच्छे से यूज़ कर रहे हैं, बट कुछ लोग हैं जो टेक्नोलॉजी का मिसयूज़ भी कर रहे हैं। एंड ऐसा ही कुछ इंसिडेंट मेरे साथ हुआ है। सो एज एन इन्फ्लुएंसर अगर मैं आपसे अच्छी चीज़ें शेयर कर रही हूँ तो इट्स माई ड्यूटी कि मैं आपसे बुरी चीज़ें भी शेयर करूँ। आप सभी ने मुझे इतना सारा प्यार दिया है, आज जो भी मैं हूँ it is only because of you all, your all support. So it's my duty कि अगर मेरे साथ कुछ बुरा भी हो रहा है तो मैं आप सबसे शेयर करूँ, सो दैट आप सब उस चीज़ों से अवेयर रहे, आपके साथ ये सब चीज़ें कभी ना हो। So to be very honest guys, मुझे खुद को नहीं पता कि एआई क्या होता है, बट जितना मैंने सर्च किया है, जितना मुझे लोगों ने बताया है और जितना मेरा एक्सपीरियंस है, जो इंसिडेंट मेरे साथ हुआ है, उससे मैं आपको इतना तो मतलब एग्जाम्पल दे सकती हूँ कि फॉर एग्जाम्पल अगर ये मेरा फेस है तो कोई भी मेरा फेस एडिट करके किसी और की बॉडी में लगा सकता है, एंड जिससे कि लगे कि हाँ ये मैं रियल में वही हूँ करके। फॉर एग्जाम्पल अगर आप किसी पार्टी में गए हो और पार्टी में कोई लेडी या कोई भी डांस कर रहा है इन अ वल्गर वे, तो कोई भी एडिटर अपना फे-, मेरा फेस लेके उस लेडी के ऊपर लगा के बता सकता है कि दैट इज़ Reshmi Jaiswal, जबकि मैं हूँ भी नहीं और वो एकदम रियल लगता है। सो दिस इज़ एआई, जितना मुझे पता चला है, मेरे एक्सपीरियंस से मैं इतना बता सकती हूँ आपको। मैं ये इसके डिसएडवांटेज बता रही हूँ, एडवांटेजेस भी इसके बहुत ज़्यादा है तो वो आप गूगल करके देख लीजिए क्या होता है, बट जो मेरे साथ हुआ है वो चीज़ें मैं आपसे शेयर कर रही हूँ। सो विदाउट गेटिंग फर्दर मैं सीधा टॉपिक पे आती हूँ कि मेरे साथ क्या हुआ है। सो, कुछ दिन पहले मेरी एक फ्रेंड है जो एक एप्लीकेशन यूज़ कर रही थी, उसे एक अननोन का मैसेज आता है वही एप्लीकेशन पे कि आप ये वाला ऐप यूज़ कर लो जिसकी लिंक मैं आपको सेंड कर रहा हूँ, वो ये वाले ऐप से ज़्यादा बेटर है और आप इससे ज़्यादा अर्न कर सकते हो। तो मेरी फ्रेंड ने सोचा क्यों ना चलो ट्राई करके देख ही लेते हैं, इसीलिए उसने वो लिंक पे क्लिक किया और वो ऐप डाउनलोड कर लिया। तब तक एवरीथिंग वाज टोटली फाइन, कुछ नहीं हुआ था। बट आफ्टर फ्यू आवर्स उसी बंदे का मेरी फ्रेंड को मैसेज आता है और उस मैसेज में, जैसे कि मैंने आपको थोड़ी देर पहले बताया, अपने फेस को लेके किसी और के बॉडी पे लगा के, अ, सेम अपने जैसे ही पिक्चर बना के भेज सकते हैं, वैसे ही कुछ उसके साथ भी हुआ। उसकी फ़ोटो को न्यूड बना के उसे भेजा था उसी बंदे ने और नीचे वो ब्लैकमेल किए जा रहा था उसे कि अगर उसने टू लाख रुपीस नहीं दिए तो उसकी ये फ़ोटो हर जगह वायरल कर देगा उसे मार देगा। And guys this is the point जहाँ पर बहुत सारे गर्ल्स सुसाइड कर लेते हैं। बिकॉज़ उन्हें ऑब्वियसली डर रहेगा ना यार कि फैमिली वाले क्या सोचेंगे, ये फ़ोटो वायरल हो गई तो मेरा क्या होगा, जबकि मैंने ऐसा कुछ किया भी नहीं है। बट स्टिल कोई भी लड़की हो यार, पेरेंट्स इतने स्ट्रिक्ट रहेंगे, पेरेंट्स क्या बोलेंगे, सबके प्रेशर में लड़की आके कुछ ना कुछ गलत स्टेप लेती ही है। एंड वही चीज़ें मेरी फ्रेंड के साथ भी हुई। उसने जैसे ही ये सारे मैसेजेस देखे, आउट मतलब वो इतनी ज़्यादा डर गई थी, उसे समझ ही नहीं रहा था कि ये क्या हो रहा है उसके साथ। एंड जैसे कि हम कोई स्टेप ले, वो किसी को कुछ बताए, उतने में ही उस बंदे ने उसका पूरा फ़ोन हैक कर लिया था। जस्ट बिकॉज मेरी फ्रेंड ने वो ऐप डाउनलोड कर लिया था, उससे उस बंदे के पास मेरी फ्रेंड का पूरा फ़ोन एक्सेस चले गया था। तो वो जो भी कर रही थी मेरी फ्रेंड, उसे पता चल रहा था। तो फर्स्ट ऑफ ऑल उस बंदे ने क्या किया, मेरी फ्रेंड के जो भी रिलेटिव्स थे, उसके जो क्लोज फ्रेंड्स थे, सबको उसकी वो न्यूड पिक्चर भेज दी। एंड सबको वो धमकियाँ ही दे रहा था कि देखो आपकी ये बेटी क्या कर रही है, ऐसी है वैसी है and everything. And obviously guys, मतलब आप खुद सोचो कि अगर आपके साथ ऐसा कुछ हो तो आप कैसा रिएक्ट करोगे ऐसे सब टाइम पे। तो उसकी कंडीशन बहुत ख़राब हो गई थी, उसे समझ ही नहीं रहा था कि वो क्या करे क्या नहीं करे। तो उसने उसके फैमिली को भेजा ये सब फोटो एंड सब लोग उसे कॉल करना चालू कर दिए, उसके पेरेंट्स को कॉल कर रहे हैं। But to be grateful guys, मैं इतना बता दूं कि उसके फैमिली वाले बहुत अच्छे थे, उन्होंने मतलब बहुत उसको सपोर्ट किया। ऐसा उनको अपनी बेटी में बहुत ज़्यादा ट्रस्ट था। But to be very frank, ऐसा ट्रस्ट हर किसी के पेरेंट्स को नहीं होता है अपने बच्चों पे। आई नो बहुत सारे लोग रिलेट कर पा रहे होंगे ये सब चीज़ों पे। सो ट्रस्ट नहीं होता है and this is the point जहाँ पर गर्ल्स गलत स्टेप ले लेती है। बट ठीक है, मेरी फ्रेंड जो थी उसके पेरेंट्स बहुत सपोर्टिव थे, तो वहाँ पर वो थोड़ी शांत हुई। बट uh, वो डेथ थ्रेट्स दिए जा रहा था, वो उसका एड्रेस निकाल रहा था, बहुत सारी चीज़ें किए ही जा रहा था, उसे ब्लैकमेल कर ही रहा था, उसको एकदम फ्रस्ट्रेट करके छोड़ दिया था। वो ऐसे मतलब सांस तक नहीं ले पा रही थी, इतना उसे बार बार मैसेजेस कर रहा था, उसके फ्रेंड्स को मैसेजेस कर रहा था, क्लोज फ्रेंड्स को मैसेजेस कर रहा था, रिलेटिव्स को मैसेजेस किए जा रहा था। सो, आप समझ ही सकते हो कि उसके ऊपर क्या बीत रही होगी। उस बंदे ने हमें तक उसकी वो न्यूड पिक्चर्स भेज दी थी, मुझे, मुकेश को, Shreya, everyone in our group, उसने सबको भेज दी थी, हमारे फैमिली तक को भी उसने भेज दी थी उसकी फ़ोटोज़। तो जैसे उसने हमें ये सब चीज़ें बताई तो हमने फर्स्ट ऑफ ऑल तो ऑब्वियसली उसे काम डाउन किया, उसे बोला कि शांति से काम लेते हैं फिर कुछ डिसीजन ले पाएंगे। तो उसे बहुत काम डाउन किया, उसकी फैमिली को थोड़ा काम डाउन किया हम लोग ने। देन हमने उसे बोला कि तू फटफट जा पुलिस स्टेशन में जाके कंप्लेन कर, Cyber Crime में जाके कंप्लेन कर। वो गई इतनी डरी हुई हालत में, उसकी मॉम इतनी डरी हुई थी, बट Then to वो बंदी गई, उसने कंप्लेन किया, सब कुछ किया, बट वो बंदा रुक ही नहीं रहा था। बट थोड़ी देर बाद उसे पता चल गया कि उसे उस बंदी से कुछ नहीं मिलने वाला, ना वो पैसे देने वाली है, ना वो डर रही है, ना कुछ नहीं, because उस बंदी ने ऐसे प्रिटेंड किया कि वो डर ही नहीं रही है करके। उसने उसका न्यू टारगेट बनाया मुझे। उसने क्या किया, उसने मेरी पिक्चर इंस्टाग्राम से निकाली, जो भी मैंने इंस्टाग्राम पे अपलोड की थी, उसने वो पिक्चर्स को लिया, उस पिक्चर्स को न्यूड बनाया और वही पिक्चर्स उसने मेरी फ्रेंड को ऐप पे भेजा और उसे बोला कि अब तू तो नहीं मान रही है, अब इसकी बारी, अब मैं इसे वायरल करूँगा। सो गाइज, ये सिचुएशन में मुझे पता था कि मुझे नहीं डरना है करके, जितनी वो डरी है, and for God sake guys, मुझे इतना पता है मैं डरती ही नहीं ऐसे सब सिचुएशन से। मतलब मेरा ऐसा है, अगर मैंने कुछ गलत नहीं किया है तो मैं डरूंगी ही नहीं। सो, मैंने तुरंत जैसे ही उसने मुझे मैसेजेस भेजा, मेरी फ्रेंड ने जैसे मुझे मैसेजेस भेजा कि अब ये आपका एआई बना रहा है, और उस बंदे ने मेरे फैमिली तक का नंबर निकाल लिया था, I don't know how, मेरे भाई का नंबर निकाल लिया था, यहाँ तक वो पहुँच गया था। तो मुझे पता है वो अगर वो यहाँ तक पहुँचा है तो वो आगे भी बहुत सारी चीज़ें कर सकता है, एंड वही चीज़ें मुझे उसे करने नहीं देनी थी। इसीलिए मैंने सोचा कोई मेरे लिए स्टैंड ले या ना ले, I have to take stand for myself. खुद ने ही खुद के लिए स्टैंड लिया और मैंने खुद ही अपनी जो भी उसने मेरी न्यूड पिक्चर्स बनाई थी वो मैंने थोड़ी ब्लर करके सोशल मीडिया पे डाल दी। आई I mean mean, जो ओरिजिनल थी वो भी डाली और जो उसने बनाई थी उसे भी ब्लर करके मैंने पोस्ट कर दी, और जो भी इंसिडेंट हमारे साथ हुआ वो मैंने पोस्ट कर दिया। यहाँ पर ही बहुत सारी लड़कियाँ डर जाती है, वो नहीं कर पाती यार, इतना ज़्यादा स्टैंड वो अपने लिए नहीं ले पाती। बट I am grateful कि I have that much of guts कि मैं अपने लिए स्टैंड लूँ, and I did. And guys, उसका फ़ोन जो हैक हुआ था वो हमने अनहैक कैसे किया, उसके जो सारे एक्सेस उस बंदे ने जो ले लिए थे वो हमने उससे वापस कैसे लिए, या उसके फ़ोन को हमने ठीक कैसे किया। तो मेरी एक फ्रेंड है, उसके थ्रू मुझे एक जन का नंबर मिला जो social work करते हैं, तो उनकी आईडी मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर देती हूँ। भगवान ना करे कभी आपके साथ ऐसा हो, बट कभी आपके साथ अगर ऐसा हुआ then feel free to contact this guy. Guys, I tell you, अच्छे लोग बहुत कम हैं and he is the one. He मतलब ऐसा था ना वो टाइम पे हमारे लिए वो भगवान है, ऐसा हो गया था लिटरली। उन्होंने मतलब हमारी इतनी हेल्प की एंड विदाउट एनी मतलब fees, I tell you, he just do this for social work and बहुत अच्छा बंदा है वो। सो, मैं उनकी आईडी नीचे डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर देती हूँ। आपके साथ या आपके फ्रेंड्स के साथ या कहीं भी आपके आसपास ये सब चीज़ें किसी के साथ हो रही है देन आप उनसे कांटेक्ट कर सकते हो, वो आपकी ज़रूर हेल्प करेंगे। अब बात आती है गाइस, जो उसने हमारे फ़ोटोज़ वायरल किए हैं, जो हमारे न्यूड फ़ोटो उसने जो वायरल किए हैं, उसे हम वायरल होने से कैसे बचाएं या उसे हम डिलीट कैसे करें। तो इसके लिए ना दो website है, वो website मैं आपको डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर देती हूँ और उसके भी क्या-क्या स्टेप्स है वो भी मैं नीचे मेंशन कर देती हूँ। आप एक बार गो थ्रू ज़रूर करना वो सबको। और अगर किसी के साथ भी हो रहा है then आप उस लिंक पे क्लिक करो, वो website ओपन करो। उसमें क्या होता है, हमें अपनी जो रियल इमेज है वो पोस्ट करनी पड़ती है एंड जो इमेज उसने बनाई है, लाइक उस बंदे ने जो बनाई है, किसी बंदे ने भी जो आपकी इमेज बनाई है वो पोस्ट करनी होती है। तो वो फेस को रिकॉग्नाइज करके आपकी ऐसी कोई भी न्यूड पिक्चर वायरल हो रही है तो वो तुरंत इंटरनेट से डिलीट हो जाती है, चाहे वो कहीं पे भी अपलोड हो। सो, जैसे कि मैंने आप सबको बताया कि मुझे भी टेक्नोलॉजी के बारे में ज़्यादा नॉलेज नहीं है, तो अगर मैंने कुछ भी गलत बोला होगा या कुछ भी गलत वर्ड्स यूज़ किए होंगे then उसके लिए I am sorry. But जो चीज़ें मेरे साथ हुई है, जो इंसिडेंट मेरे साथ हुआ है, मेरी फ्रेंड के साथ हुआ है, वही चीज़ें मैं आपसे शेयर करने आई हूँ। एंड ऑब्वियसली मेरे से मिस्टेक होगी ही, I am human being, you all are human being, so mistakes तो होती ही है। But my main motto was to make you aware of this situation. अगर कल को आपके साथ या आपके आसपास किसी के भी साथ ऐसी सब चीज़ें हो then please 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 panic नहीं होना है। एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ गाइज, ये व्लॉग बनाने का ही मेन मोटो ये है, मैं अभी आपको बताती हूँ कि उस बंदे का दिमाग मैं आपको बताती हूँ अभी उसने क्या किया है।
सो family, सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि जब वो बंदे ने ना मेरी फ्रेंड का फ़ोन हैक कर लिया था तो हमसे एक गलती हो गई थी। हमने सारा फोकस ना फोटो एआई फोटो पे डाल दिया था, सारा हमारा न्यूड फोटो पे हमारा सारा फोकस चले गया था।
न्यूड फोटोज,
तो उस बंदे ने उस दौरान ना मेरे फ्रेंड के अकाउंट से सारे पैसे निकाल लिए थे और जब मेरी फ्रेंड एक ट्रांजेक्शन करने गई तब उसे पता चला कि उसका बैंक अकाउंट नील हो चुका है। बट हमने तुरंत एक्शन लेने की कोशिश की, लेकिन बैंक वाले ने बताया कि you are late, अगर आपने ये विद इन ट्वेल्व आवर्स रिपोर्ट किया होता हमें तो हम वो ट्रांजेक्शन को ऑन होल्ड कर सकते थे, लेकिन हमने वो चीज़ पे आफ्टर 48 आवर्स रिएक्ट किया। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है।
क्योंकि हमें वो चीज़ बाद में पता चली, क्योंकि हम वो चीज़ों पे ध्यान ही नहीं दिया, हमने वो चीज़ पे ध्यान ही नहीं दिया, हम हमारी फोटोज कैसे बचाए वायरल होने से उस चीज़ पे ही फंसे हुए थे। एंड वही उसका मोटो था, हमें कहीं और बिजी रखना और वो अपने पैसे निकाल के चले जाए, यही उसका मोटो था। सो गाइज, uh, मैं आपको ये बोलना चाहती हूँ कि अगर कल को आपके साथ ऐसा कुछ हो रहा है ना, then first step आपको यही करना है कि आपको आपके कोई भी ट्रस्टवर्दी फैमिली हो या फैमिली हो, किसी के भी अकाउंट में जाके पहले आपके पैसे ट्रांसफ़र कर दो। विद इन फ्यू मिनट्स आप ये सब चीज़ें कर दो और आपका जो भी आईडी पासवर्ड, Instagram password, WhatsApp, जो भी कुछ भी आईडी पासवर्ड हो सब जाके आप तुरंत चेंज कर लो। एंड ऑल्सो जो भी मैं डिस्क्रिप्शन में आईडी दे रही हूँ जिनकी भी, उनसे जाके कांटेक्ट कर लो। He is very safe guys.
सो family, ये व्लॉग बनाने का मेन पर्पस ये था कि आप कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स ना ये व्लॉग से अपने लाइफ में, हाँ, अपने लाइफ में नोट डाउन कर।
नोट डाउन कर लो।
<laughs> ठीक है।
<laughs> नोट डाउन कर लो।
हाँ।
अगर आपके साथ ऐसी कुछ सिचुएशन हो रही है तो फर्स्टली पैनिक मत होना, ठीक है।
हम्म। हम्म।
और जैसे कि मैंने आप सबको बताया कि आपके जो भी अमाउंट है, अकाउंट में जो भी बैलेंस है, वो आप आपके फ्रेंड के या आपके पेरेंट्स के अकाउंट में तुरंत ट्रांसफ़र कर दो, ठीक है।
हम्म।
एंड सेकेंड थिंग, जाके पुलिस कंप्लेन करो, Cyber Crime में जाके कंप्लेन करो। एंड थर्ड थिंग, जो मैंने आपको लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दी है, वो लिंक पे जाके आपकी तुरंत फटाक से जाके फ़ोटो अपलोड कर दो, सो that वो वायरल होने से बच जाए। और बहुत सारी चीज़ें हैं जो मुझे भी नहीं पता अभी फ़िलहाल तो, बट जो भी मेरे साथ हुआ है, हमारे साथ हुआ है, वही चीज़ें मैंने आपसे शेयर की है। एंड ऑल्सो गाइस, बहुत सारी चीज़ें मैंने गलत भी बोली होगी, उसके लिए I am really sorry, but इतना बोल सकती हूँ जो मेरे साथ हुआ है वही चीज़ें हमने शेयर की है और कुछ भी नहीं है। सो, अगर कुछ भी मिस्टेक हुई हो then we are really sorry. We hope कि आपको हमारा ये वीडियो यूजफुल लगा हो। एंड ऑब्वियसली गाइज, ये मेरे, अ, यूट्यूब चैनल का फर्स्ट व्लॉग है और कोई भी नहीं चाहेगा कि फर्स्ट व्लॉग ऐसा व्लॉग हो। मेरे बहुत सारे मतलब ड्रीम्स थे कि मेरा फर्स्ट व्लॉग ऐसा हो वैसा हो, बट जो चीज़ हुई I thought कि मुझे उसे प्रायोरिटी देनी चाहिए। And this is it guys, ये है मेरा व्लॉग। I hope कि आपको इस व्लॉग से कुछ ना कुछ तो सीखने ज़रूर मिलेगा, for you, for your friend और फॉर एनीवन। सो वो चीज़ें आप सीखो। एंड अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो then do like, share, share करो जितना भी हो सके उतना, अपने फ्रेंड से, अपने रिलेटिव्स सबसे शेयर करो, सो that ये किसी के साथ भी कभी भी ना हो, और अगर हो भी रहा है, आप फंसे भी हो तो कैसे निकलना है ये आपको पता चले। और आपको ऐसे लगता है कि आपसे, आपको हमसे कुछ शेयर करना चाहिए, आपके साथ कुछ चीज़ें हो रही है और आप, आपको हमसे शेयर करनी है, then feel free to share us. आप हमें डीएम कर सकते हो इंस्टाग्राम पे या नीचे कमेंट भी कर सकते हो, हमें बहुत अच्छा लगेगा आपकी हेल्प कर करके। So this is our vlog. So don't forget to like, share and comment, and ऐसे ही सपोर्ट करते रहिए।
like, share,
आपके प्यार की वजह से आज मैं यहाँ पर हूँ, ये यहाँ पर है, and because of your all support हम आज अपने लिए स्टैंड ले पाए हैं। एंड गाइज, जितना मैं बोल रही हूँ ना हंस हंस के, उतनी सिंपल चीज़ें नहीं थी, बट ठीक है, वी आर ब्रेव इनफ। हमें पता है हमने कुछ गलत नहीं किया, तो डरना किससे है यार, डरना क्यों है।
यस।
We should fight for our self. मेरे हर चीज़ में मैं एक ही चीज़ बोलती हूँ, फाइट फॉर आवर सेल्फ।
एक पॉइंट, अगर आप गलत हो तो फाइट मत करना, if you are right then fight for it. <laughs> नहीं तो मालूम पड़ा आप गलत हो और आप लड़ रहे हो। बोला था यार रेशमी ने बताया था कि fight for it, fight for it, घर पे मम्मी धोते जाएगी, आप fight for it, fight for it मत करना, ठीक है।
तो ऐसे ही हम आपको आगे के व्लॉग्स में हंसाते रहेंगे, ऐसा ही आप सपोर्ट करते रहो एंड मेरे अब से व्लॉग्स कंटिन्यू आते रहेंगे।
फैमिली एक रिक्वेस्ट है, ये व्लॉग को आप लाइक नहीं करोगे तो भी चलेगा, लेकिन ये व्लॉग ना इतना शेयर करो, इतना शेयर करो कि रेशमी जिस ठेले पे पानी पूरी खाती ना, वो भैया भी रेशमी को बोलना चाहिए मैडम मैंने आपका ये व्लॉग देखा था। सो family मिलते हैं रेशमी के नेक्स्ट व्लॉग में। जय हिंद, bye bye family.
Bye bye, love you all.